बिग बॉस के घर में लौट कर आया ये एलिमिनेटेड कंटेस्टेंट, घर वालों को भूखा मारने पर हुआ उतारू। बिग बॉस 18 अपने दूसरे हफ्ते में चल रहा है और कई घर वालों के बीच जबरदस्त झगड़ा देखने को मिल रहा है। विवियन डिसेना जहां रजत दलाल से खाने को लेकर भिड़े, वहीं दूसरी तरफ करणवीर मेहरा की भी अविनाश से बीते दिन लड़ाई हुई। हालांकि इन सब के बीच अब एक कंटेस्टेंट की घर में एंट्री हो चुकी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बिग बॉस 18 को शुरू हुए अभी चंद दिन ही हुए हैं, लेकिन घर वालों ने सलमान खान के शो में एक दूसरे पर निशाना साधना शुरू कर दिया है। एक हफ्ते में ही तीन कंटेस्टेंट के शो से एविक्ट होने की खबर सामने आई थी। सबसे पहले गजराज शो से बाहर गया, उसके बाद गुणरत्न सदावर्ते को एक केस के सिलसिले में इस शो को अलविदा कहना पड़ा था। दो कंटेस्टेंट के एलिमिनेट होने के बाद ये खबर सामने आई थी कि अविनाश मिश्रा और चुम दरांग के बीच जबरदस्त झगड़ा हुआ, जिसके बाद घर वालों के वोटों के आधार पर टेलीविजन अभिनेता को भी मेकर्स ने बाहर का रास्ता दिखा दिया। अब रिपोर्ट्स की माने तो इन तीनों में से एक एलिमिनेटेड कंटेस्टेंट फिर घर में लौट आया है और आते ही उसने हड़कंप मचा दिया है, जिससे सभी घर वाले हक्के बक्के रह गए हैं। इस कंटेस्टेंट की हुई शो में री एंट्री। शुरुआती जो दो कंटेस्टेंट गुणरत्न और अविनाश शो से एलिमिनेट हुए हैं, वह दोनों ही पहले दिन से काफी एक्टिव थे और लगातार दर्शकों का मनोरंजन कर रहे हैं। ऐसे में उनके एविक्ट होने की खबर से ऑडियंस काफी गुस्से में थी। अब हालिया रिपोर्ट्स की माने तो अविनाश मिश्रा बिग बॉस के घर में लौट आए हैं, या यूं कहें कि वह कभी शो से बाहर हुए ही नहीं थे। बिग बॉस का जो प्रोमो दिखाया गया था उसमें उन्हें शो से एलिमिनेट होने का आदेश सुनाया गया था। अब बिग बॉस शो के एक खबरी पेज ने अपने एक्स अकाउंट पर पोस्ट शेयर करते हुए बताया है कि अविनाश मिश्रा शो से एविक्ट नहीं हुए हैं, बल्कि उन्हें बिग बॉस ने जेल में रखा हुआ है। इतना ही नहीं, उन्होंने अविनाश के हाथ में ये पावर भी दी है कि घर वालों को कितना राशन मिलेगा कितना नहीं, ये भी उनका निर्णय होगा। अविनाश मिश्रा ने इस वजह से रोक दिया पूरा राशन। एक तरफ जहां सभी घर वाले अविनाश के खिलाफ होकर उन्हें एलिमिनेट करना चाह रहे थे, वहीं बिग बॉस ने उन्हें पूरा सपोर्ट किया। जैसे ही अविनाश के हाथ में जेल में रहकर भी पावर आई, उन्होंने घर वालों से कहा कि अगर करणवीर मेहरा उनसे माफी मांगते हैं तभी वो सबको राशन देंगे, वरना उन्हें भूखे ही रहना पड़ेगा। दरअसल इस लड़ाई में जहां अविनाश ने उनके करियर पर काफी उल्टा सीधा कहा, वहीं करण भी बातों ही बातों में लड़ाई के बीच उनकी बहन को लेकर आ गए।